दोस्तों स्वागत है आपका केडीबी इंडिया पर। दोस्तों मैं हूं फिरदौस गनी और आज आपके लिए देश भर की TopNews लेकर आए हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के देश भर की TopNews. दोस्तों गृह मंत्री amit shah ने गुरुवार को पश्चिम बंगाल दौरे के दौरान नागरिकता संशोधन कानून यानी कि सीएए का मुद्दा उठाया। जहां उन्होंने ठाकुर नगर में आयोजित जनसभा में ऐलान किया है कि कोरोना टीकाकरण खत्म होते ही बांग्लादेश से आए शरणार्थियों को नागरिकता देने का काम होगा। जी हां, amit shah ने इस दौरान मुस्लिमों के मन में उपजी शंकाओं को दूर करते हुए कहा कि किसी की नागरिकता नहीं जाने वाली है। जी हां, उन्होंने जनसभा में कहा कि मुसलमान भाइयों एवं बहनों को देश के गृह मंत्री होने के नाते एक बार फिर से स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि नागरिकता संशोधन कानून में एक भी मुस्लिम भाई बहन की नागरिकता नहीं जाएगी। यह इस कानून में तो किसी की भी नागरिकता लेने का प्रावधान ही नहीं है, ये तो नागरिकता देने का कानून है। गृह मंत्री amit shah ने कहा कि मैं आज ठाकुर नगर की इस पवित्र धरती से वादा करता हूं कि जैसे ही कोरोना टीकाकरण का कामकाज समाप्त होगा और कोरोना से मुक्ति मिलेगी, वैसे ही आप सभी शरणार्थी भाइयों को नागरिकता देने का काम भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार कर देगी। जी amit shah ने इस दौरान ममता बनर्जी सरकार पर इस कानून के पालन में पेच फंसाने का भी आरोप लगाया है। जी उन्होंने कहा है कि यह कानून देश की संसद से पारित हुआ है, यानी कि पास हुआ है। जी ऐसे में ममता दीदी आप कैसे इस कानून को रोक सकती है? वैसे भी मई 2021 के बाद इस कानून को रोकने की स्थिति में नहीं रहेगी, क्योंकि पश्चिम बंगाल की जनता ने आपकी विदाई का मन पहले ही बना लिया है। दोस्तों राज्यसभा से हाल ही में रिटायर होने वाले कांग्रेस नेता और पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नबी आजाद का कहना है कि किसी युवा मुस्लिम नेता के लिए प्रधानमंत्री बनने का सपना देखना मुश्किल है। गुलाम नबी आजाद ने कहा है कि मैं निकट भविष्य की बात नहीं कर रहा हूं, बल्कि आगामी कुछ दशकों तक ऐसी ही स्थिति रह सकती है। जी एक निजी न्यूज चैनल को दिए गए इंटरव्यू में गुलाम नबी आजाद ने कहा है कि किसी युवा मुस्लिम नेता के लिए ऐसी महत्वाकांक्षा रखना काफी मुश्किल है। जी इससे पहले मंगलवार को राज्यसभा में अपने विदाई भाषण में कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद ने कहा था कि उन्हें भारतीय मुसलमान होने पर गर्व होता है। गुलाम नबी आजाद ने कहा था कि मैं ऐसे कुछ खुशनसीब नेताओं में शामिल हूं जो कभी पाकिस्तान नहीं गया। उन्होंने कहा था कि मैं जब पाकिस्तान के संबंध में खबरें पढ़ता हूं तो फिर हिंदुस्तान मुसलमान होने पर गर्व होता है। आपको बता दूं कि किसी मुस्लिम नेता के पीएम बनने की महत्वाकांक्षा को मुश्किल करार देने वाले गुलाम नबी आजाद ने 2018 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एक कार्यक्रम में कहा था कि उनकी ही पार्टी के हिंदू नेता अब उन्हें प्रचार में बुलाने से हिचकते हैं। गुलाम नबी आजाद ने कहा था कि कांग्रेस के ऐसे काफी कम हिंदू उम्मीदवार हैं जो उन्हें प्रचार के लिए बुलाना चाहते हैं। जी उन्होंने कहा था कि मुझे चुनाव प्रचार के लिए बुलाने वाले हिंदू उम्मीदवारों की तादाद में तेजी से कमी आई है। उन्होंने कहा था कि इसका कारण यह है कि लोगों को लगता है कि मेरे जाने से उनके समर्थन में कमी आ जाएगी।
दोस्तों, नए कृषि कानूनों के खिलाफ पिछले 3 महीनों से दिल्ली के गाजीपुर बॉर्डर पर आंदोलन कर रहे भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत की संपत्तियों पर सवाल तेज होते जा रहे हैं। प्रॉपर्टी पर उठते सवालों के बीच राकेश टिकैत ने कहा है कि हमारी संपत्ति तो पूरे देश में है, सारे किसानों की प्रॉपर्टी हमारी है। जी हां, राकेश टिकैत ने कहा है कि नए कृषि कानूनों पर कम से कम संसद में बहस तो शुरू हुई है। राहुल गांधी ने सही कहा है कि सरकार में बस 4 ही आदमी है। जी राकेश टिकैत ने मांग की है कि इस मामले में संसद में विस्तार से बहस होनी चाहिए। जब ये कानून किसानों को मंजूर नहीं है तो फिर उन्हें वापस क्यों नहीं लिया जाता है। आपको बता दें कि राकेश टिकैत की 4 राज्यों में संपत्ति है और वह राज्य है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली और महाराष्ट्र। यह एक आंकड़े और अनुमान के मुताबिक राकेश टिकैत की देश के 13 शहरों में संपत्ति है। यह राकेश टिकैत करीब 2 महीने से दिल्ली के गाजीपुर बॉर्डर पर धरना प्रदर्शन को लीड कर रहे हैं, लेकिन इस दौरान भी उनका कारोबार फल फूल रहा है। उनकी करोड़ों की संपत्ति और भी बढ़ती जा रही है। आपको बता दें कि हमारा यह कहना नहीं है कि राकेश टिकैत की संपत्ति अवैध है, वह उनकी मेहनत से बनाई गई संपत्ति हो सकती है। लेकिन क्या किसान आंदोलन का सच यही है कि जो अमीर है वह प्रदर्शन कर रहे हैं और जो गरीब किसान है वह खेतों में अपना और देश का पेट पालने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। साथ ही आपको राकेश टिकैत के बारे में यह भी बता दूं कि राकेश टिकैत दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल थे और अब वह किसान नेता कहे जाते हैं। लेकिन खेत तो सिर्फ राकेश टिकैत के साम्राज्य का एक भाग है, यह दूसरे भाग में बहुत सारे कारोबार हैं। ये वो कारोबार है जिसके लिए किसान नहीं बल्कि किसी नेता बनना पड़ता है। यह 51 साल के राकेश टिकैत की शादी साल 1985 में सुनीता देवी से हुई थी और उनके 3 बच्चे हैं। एक बेटा जिसका नाम चरण सिंह है, 2 बेटियां सीमा टिकैत और फिर ज्योति टिकैत है और दोनों बेटियों की शादी हो चुकी है। दोस्तों, Supreme court के पूर्व जज और राज्यसभा सांसद रंजन गोगोई ने शुक्रवार को एनआरसी को लेकर बड़ा बयान दिया है। जी हां, रंजन गोगोई ने कहा है कि असम में एनआरसी एक गेम है, जी हां, जो 50 सालों से चलता आ रहा है। जी हां, उन्होंने कहा कि सत्ताधारी दल हो या फिर विपक्ष, हर किसी ने इस मुद्दे का इस्तेमाल वोट मांगने के लिए किया है। प्रवासियों और मूल निवासी लोगों को वायदे करके असम में चुनाव लड़े जाते हैं। जी हां, रंजन गोगोई ने एक टीवी चैनल के लिए इंटरव्यू के दौरान ये बातें कही है। जी हां, पूर्व चीफ जस्टिस ने कहा है कि असम में राजनेताओं के लिए एनआरसी बड़ा खेल है, चाहे प्रदेश में बीजेपी सरकार हो या फिर कांग्रेस की। यह एनआरसी एक खेल है जिसे राजनीतिक पार्टियां सालों से खेल रही है। अवैध प्रवासियों को कहा जाता है कि हम तुम्हारी सुरक्षा करेंगे, हमें वोट दो। दूसरी तरफ राजनीतिक पार्टियां स्थानीय लोगों से कहेगी कि अवैध प्रवासी हमारे लिए सबसे बड़ा खतरा है, हम उन्हें बाहर निकालेंगे, तुम हमें वोट दो। जी रंजन गोगोई ने आगे कहा है कि एक राजनीतिक पार्टी वोट के लिए प्रवासियों की सुरक्षा करती है तो दूसरी पार्टी वोट के लिए प्रवासियों को भगाने का वादा करती है।
जी हां, असम में ये सब 50 साल से चलता आ रहा है। हर बार वे एक फुल प्रूफ एनआरसी का वादा करते हैं। जी हां, उन्होंने कहा है कि हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि चुनाव के बाद वे एक फुल प्रूफ एनआरसी लेकर आएंगे। और इस एनआरसी में आखिर क्या गलती है जो इससे पहले आया है, जी इसे लागू क्यों नहीं किया जा रहा है? पूरे देश में एनआरसी के सवालों पर रंजन गोगोई ने कहा है कि फिलहाल एक राज्य को एनआरसी की जरूरत है और वहां यह नहीं हो पा रहा है। ऐसे में पूरे देश के लिए एनआरसी का सवाल ही नहीं उठता है। जी हां, आप एक राज्य में एनआरसी के लिए 40 से 50 साल से संघर्ष कर रहे हैं और अभी पूरे देश में एनआरसी की बात कर रहे हैं, ये तो फिर नामुमकिन है। दोस्तों, रेल यात्रियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। जी हां, 1 अप्रैल से सभी ट्रेनें पटरी पर दौड़ने लगेगी। मिली जानकारी के मुताबिक भारतीय रेलवे 1 अप्रैल 2021 से सभी ट्रेनों को परिचालन शुरू कर सकता है। जी हां, इसके लिए रेलवे ने तैयारी भी पूरी कर ली है। दरअसल 29 मार्च को होली का त्यौहार पड़ रहा है, जिसमें ट्रेनों की भारी डिमांड होती है, इसलिए यात्रियों को ट्रेनों के लिए मारामारी न करनी पड़े, रेलवे 1 अप्रैल से सभी ट्रेनों को पटरी पर उतार सकता है। इसमें जनरल, शताब्दी और राजधानी एक्सप्रेस सहित सभी तरह की ट्रेनें चलाई जाएगी। जी हां, सूत्रों का कहना है कि कोरोना की स्थिति को नियंत्रण में देखते हुए रेलवे सभी ट्रेनों को चलाने की इजाजत दे सकता है। दोस्तों, चुनावी मौसम में पश्चिम बंगाल की सियासत गर्मा गई है। एक तरफ बीजेपी राज्य में अपनी राजनीतिक जमीन तलाश रही है, तो दूसरी तरफ सीएम की गद्दी पर काबिज ममता बनर्जी कुर्सी को बचाने के लिए जी तोड़ प्रयास में जुटी हुई है। पिछले 4 दशकों से अधिक वक्त से राजनीति में सक्रिय ममता बनर्जी पिछले 10 सालों से पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री है। जो वे केंद्र में कोयला, रेल, मानव संसाधन एवं विकास, युवा मामले, खेल, महिला एवं बाल विकास मंत्री के रूप में भी काम कर चुकी है। जी राजनीति में इतने मुकाम हासिल करने के बावजूद भी उनके पास खुद का अपना घर तक नहीं है। 5 जनवरी 1955 को कोलकाता के एक बेहद सामान्य परिवार में जन्मी ममता बनर्जी ने जो चुनावी हल्फनामा दायर किया था, उसके मुताबिक उसके पास खुद का कोई गाड़ी या मकान नहीं है। जी हां, उनकी कुल चल संपत्ति 30,45,000 रुपए की है, जबकि उनके बैंक खाते में 27,60,000 रुपए जमा है। चुनाव आयोग को दी गई जानकारी के मुताबिक ममता बनर्जी ने बताया था कि उनके 3 बैंक खाते हैं, जी हां, इनमें से एक दिल्ली में है, 2 बचत खाते हैं और एक चुनाव खर्च के लिए खोला गया खाता है। जी हां, उन्होंने बताया था कि उनके पास एक मल्टी जिम मशीन है, जी हां, जिसकी कीमत 2,15,000 रुपए है। इसके अलावा ममता बनर्जी के पास 9 ग्राम सोने के आभूषण हैं। जी हां, आपको बता दें कि ममता बनर्जी ने कलकत्ता विश्वविद्यालय से MA तक पढ़ाई की है और उन्होंने LLB की है। जी हां, उन्होंने कांग्रेस के साथ अपनी सियासी पारी शुरू की थी। 1975 में पश्चिम बंगाल में महिला कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी भी रही है। जी हां, हालांकि बाद में मनमुटाव के बाद रास्ता अलग कर लिया और खुद की पार्टी बनाई तृणमूल कांग्रेस। जी हां, ममता बनर्जी बेहद सामान्य जिंदगी जीती है। अक्सर उन्हें एक रंगा बॉर्डर वाली सूती साड़ी और फिर हवाई चप्पल में देखा जा सकता है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो सियासत में आने से पहले ममता बनर्जी स्टेनोग्राफर, स्कूल शिक्षक, जी हां, निजी ट्विटर और फिर सेल्स गर्ल की नौकरी भी कर चुकी है। जी हां, अपने प्रशंसकों के बीच दीदी के नाम से मशहूर ममता बनर्जी को संगीत से काफी लगाव है। खासकर रविंद्र संगीत उन्हें खूब पसंद है। वे अपनी सेहत को लेकर भी काफी सजग रहती है और हर दिन 4.5 किलोमीटर पैदल चलती है।
यह खान पान का भी खास ख्याल रखती है, तेल मसालेदार खाने से परहेज करती है। दोस्तों, जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद को लेकर अटकलों का बाजार गर्म है। जी हां, राज्यसभा से रिटायर हुए कांग्रेस के दिग्गज नेता को सदन से विदाई देते हुए खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भावुक हो गए थे। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुलाम नबी आजाद को अपना अच्छा दोस्त बताते हुए सदन में जमकर तारीफ की थी। जी हां, बीते दिनों राज्यसभा में हुए घटनाक्रमों को लेकर राजनीतिक गलियारों में चर्चा के बाजार खूब गर्म थे कि आजाद भाजपा का दामन थाम सकते हैं। जी हां, इन अटकलों पर खुद गुलाम नबी आजाद ने बयान देकर रोक लगा दिया है। जी हां, दिग्गज कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद ने हिंदुस्तान टाइम्स को दिए गए अपने इंटरव्यू में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ उनके संबंध को लेकर भाजपा ज्वाइन करने तक कई मुद्दों पर खूब खुलकर बात की। जी हां, भाजपा ज्वाइन करने को लेकर उन्होंने कहा कि मैं भाजपा में तब शामिल होऊंगा जब हमारे पास कश्मीर में काली बर्फ गिरेगी। जी हां, भाजपा ही क्यों, उस दिन में किसी भी अन्य पार्टी में भी शामिल हो जाऊंगा। जी हां, कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद ने कहा कि जो इन अफवाहों को फैलाते हैं वे मुझे नहीं जानते हैं। दोस्तों, तीनों केंद्रीय कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग को लेकर दिल्ली हरियाणा के सिंघू बॉर्डर पर चल रहा किसानों का धरना प्रदर्शन का आज 81वें दिन पर पहुंच गया है। जी आज 81 दिन हो गया है। इस बीच लाल किला हिंसा मामले में गिरफ्तार पंजाबी एक्टर दीप सिद्धू को लेकर किसान प्रदर्शनकारियों के रुख में बदलाव देखा गया है। 26 जनवरी को किसान ट्रैक्टर परेड के दौरान लाल किला पर हुई हिंसा में दीप सिद्धू का नाम आने पर जो किसान प्रदर्शनकारी उसे गद्दार कह रहे थे वे अब पलट गए हैं। जी आलम यह है कि किसान प्रदर्शनकारी अपने मंच से ही दीप सिद्धू को रिहा करने की मांग कर रहे हैं। जहां इससे पहले 26 जनवरी के बाद किसान मजदूर संघर्ष कमेटी ने दीप के साथ कोई भी रिश्ता नहीं होने से इनकार किया था। वहीं लाल किला उपद्रव मामले में गिरफ्तार पंजाबी अभिनेता दीप सिद्धू और अन्य उपद्रवियों को रिहा करने की मांग को लेकर बृहस्पतिवार को सिंघू बॉर्डर पर मार्च निकाला गया। जी हां, मार्च में ज्यादातर नौजवान और महिलाएं शामिल थी। जहां उन्होंने दीप सिद्धू और पंजाब के गैंगस्टर लखवीर सिंह उर्फ लखा सिधाना के पोस्टर हाथों में पकड़े हुए थे। इनका कहना था कि सरकार इनको जल्द से जल्द रिहा करें। दोस्तों, प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सबसे महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक है। जहां इस योजना के तहत निम्न आय वर्ग के लोगों को किफायती आवास मुहैया कराने के लिए लोन उपलब्ध कराया जाता है। जहां इस योजना का शुभारंभ साल 2015 में किया गया था। जहां इसके तहत 20 सालों तक होम लोन पर 6.5% तक की सब्सिडी मिलती है। यह देश भर में शुरू की गई प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ऑनलाइन फॉर्म भरकर इस योजना का लाभ उठाया जा सकता है। जहां फिलहाल देश भर में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवेदन करने की अंतिम तिथि 31 मार्च 2022 रखी गई है। इस योजना का लाभ लेने के लिए आपके पास आधार नंबर होना अनिवार्य है। जी हां, प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ लेने के लिए आधार संख्या के साथ ही आपको अपनी पहचान का प्रमाण कराना होगा, जिसमें आप PAN card, voter ID card, passport और ड्राइविंग लाइसेंस में से किसी के जरिए करा सकते हैं। इसके साथ ही आपको निवास का प्रमाण पत्र देने के लिए पहचान पत्र, पासपोर्ट और ड्राइविंग लाइसेंस की कॉपी लग सकता है। जी हाँ, साथ ही अगर आप किसी अल्पसंख्यक समुदाय से संबद्ध हैं तो फिर आपको उसका भी प्रमाण पत्र देना होगा। जी हाँ, इन सबके अलावा आपको अपनी आय का प्रमाण पत्र भी देना होगा, जिसमें आपकी न्यूनतम सैलरी स्लिप या फिर इनकम टैक्स रिटर्न दस्तावेज लगा सकते हैं। जब बैंक स्टेटमेंट की कॉपी देना भी महत्वपूर्ण है। इस योजना का लाभ लेने के लिए आपको एक प्रमाण पत्र देना होगा जो ये प्रमाणित करेगा कि आपके पास पक्का घर नहीं है। अगर आप अपना घर बनाना चाह रहे हैं और आर्थिक कमजोरी की वजह से इसे नहीं बना पा रहे हैं तो फिर आप प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ ले सकते हैं। जय इसके लिए आप ऑनलाइन के साथ ही अपने मोबाइल से आवेदन कर सकते हैं। सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अप्लाई करने के लिए एक ऐप भी बनाया है जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप पर आप अपने नंबर के जरिए ऑनलाइन आईडी बनाकर लॉगिन कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए ऐप आपके मोबाइल नंबर पर वन टाइम पासवर्ड भेजेगा। इसे भरकर आप लॉगिन करके इस ऐप पर आवश्यक जानकारी को भरकर प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों, आधार नंबर आज के समय में सभी के लिए बहुत ही जरूरी हो गया है, लेकिन अब से आपको आधार कार्ड को अपने साथ में रखने की जरूरत नहीं है। जी हाँ, UIDAI की ओर से एम आधार ऐप जारी किया गया है, जिसके बाद अब आप अपने सारे काम मोबाइल के जरिए ही कर सकते हैं। जी हाँ, इसके साथ ही आपको आधार कार्ड साथ में रखने की कोई भी जरूरत नहीं है। आपको बता दूं कि इस ऐप में आपको 35 सेवाएं दी जाती है। UIDAI ने ट्वीट करके इस बारे में जानकारी दी है। UIDAI ने अपने ट्वीट में लिखा है कि अपने स्मार्टफोन पर 25 से अधिक आधार सेवाएं जैसे download, e Aadhaar, update status, Aadhaar केंद्र का पता लगाएं आदि आसानी से देख सकते हैं। इस ऐप में आपको 12 अलग अलग भाषाओं में सुविधा मिलती है। इसमें हिंदी और अंग्रेजी के अलावा आपको असम, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु और उर्दू में भी सुविधा मिलती है। और इस ऐप से आप बहुत सारी सुविधाएं उठा सकते हैं। दोस्तों, आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय बिहार।